हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर वंदना गुप्ता और आज का हमारा टॉपिक है हृदय के कार्य, मीन्स Function of Heart. पिछले वीडियो में मैंने हृदय की संरचना के बारे में बताया था, यानी कि हृदय का स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसमें जो तीन लेयर्स होती हैं उसके बारे में हमने पढ़ा था। पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम और एंडोकार्डियम के बारे में पढ़ा हुआ था। उसके साथ साथ में हृदय में जो रक्त को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने वाली रक्त वाहिनियां होती हैं, जिसे कि हम ब्लड वेसल्स कहते हैं, तो उसके बारे में भी हमने डिटेल में पढ़ा हुआ था, जैसे कि आर्टरी हो गई और जो है आपकी आर्ट्रियोल्स हो गई, कैपिलरीज हो गई, वेन्स हो गई, वेन्यूल्स हो गए। तो ऐसे हमने जितनी भी रक्त वाहिनियां हैं सभी के बारे में हमने डिटेल में पढ़ा हुआ था। ओके, तो आज हम जो है पढ़ेंगे हृदय के कार्य के बारे में। थोड़ा सा तो हमने पिछले वीडियो में इसके बारे में पढ़ा था कि किस तरीके से रक्त कहाँ जाता है और जो इसके चारों चैम्बर्स होते हैं, मीन्स जो इसके कक्ष होते हैं, जिसे कि हम कमरा बोल रहे थे कि चार कमरे होते हैं और उनमें किस तरीके से संकुचन होता है, यानी कि जो हृदय का कंडक्शन सिस्टम है, संकुचन प्रणाली है, वो भी हमने डिस्कस किया हुआ था कि किस तरीके से जो इसके आलिंद और निलय में संकुचन होता है और किस तरीके से, से रक्त आलिंद से निलय में जाता है और किस तरीके से दाएं से बाएं में जाता है। ठीक है, तो किस तरीके से इनका जो है संचरण होता है, ये सारी चीजें हमने पिछले वीडियो में डिस्कस की हुई थी। तो अब हम डिस्कस करेंगे इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कि किस तरीके से जो आपका हृदय है वो काम करता है। चलिए तो इसको हम डिटेल में देख लेते हैं और इसके साथ साथ में हम पिक्चर के माध्यम से देखेंगे, जिससे कि आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा कि हृदय किस तरीके से काम करता है। ओके, तो फिर हम यहाँ पर पहले पिक्चर ले आते हैं जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। अब जो कि हृदय है वो एक पंप की तरह होता है, जिसका काम क्या होता है, रक्त को अंदर खींचना और धमनियों के द्वारा रक्त को, धमनियों के द्वारा रक्त को शरीर के अन्य विभिन्न विभिन्न भागों में पहुंचाने का काम करता है। ये आपका कौन करता है, ये हृदय करता है, यानी कि रक्त को अंदर खींचता है। उसके बाद में हमारे शरीर के जो विभिन्न भाग हैं, अलग अलग पार्ट्स हैं, सब में रक्त को पहुंचाने का काम करता है। तो ये हमारे हृदय का काम होता है। वही हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं डिटेल में कि किस तरीके से ये काम करता है। तो इस पिक्चर के माध्यम से आपको समझ में आ जाएगा। अच्छा, हमने इसकी हिंदी इंग्लिश आपको पिछले वीडियो में बताई हुई थी, तो यहाँ पर हमारे ख्याल से दोबारा बताने की जरूरत नहीं है। लंग्स का मतलब हो गया फेफड़ा, और जो यहाँ पर आर ए लिखा हुआ है, यहाँ पर जो आर ए लिखा हुआ है इसका मतलब है राइट ऑरिकल, यानी कि दायां आलिंद।
दायां आलिंद और ये है दायां निलय। ओके, और ये है आपका बायां आलिंद और ये है बायां निलय। ओके, तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, ये पिछले वीडियो में भी हम बता चुके हैं, right auricle, left auricle, right ventricle और लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है, और यहाँ पर ये वॉल्व के बारे में भी हमने आपको पढ़ाया था, जितने वॉल्व होते हैं इसमें बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड, ठीक है, और जो पल्मोनरी वॉल्व होता है, तो इन सब के बारे में भी हमने डिस्कस किया हुआ था। ओके, इसको त्रिकपर्दी कपाट और इसको द्विकपर्दी कपाट बोलते हैं, और बाइकस्पिड वॉल्व को मित्रल वॉल्व भी कहते हैं, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ था। दो मित्र के बीच में ही जो, आ, दो मित्र के बीच में ही जो घनिष्ठ संबंध होता है, तो इसी वजह से बाई मीन्स दो और मित्रल मीन्स मित्र, इस तरीके से आप याद कर सकते हो। चलिए, तो इसमें काफी चीजें हमने बताई हुई थी। अब यहाँ पर उसको हम आ, इस पिक्चर के माध्यम से देख लेते हैं जिससे कि आपका क्लियर हो जाए। ठीक है, अच्छा हाँ, ये एक चीज और, यहाँ पर जो ये वाला सिस्टम यानी कि जो फेफड़े और ये आपके हृदय के बीच में जो भी आ, संचरण हो रहा है रक्त का, ठीक है, सर्कुलेशन हो रहा है, उसको पल्मोनरी सर्कुलेशन कहते हैं। पल्मोनरी सर्कुलेशन कहते हैं। पल्मोनरी का मतलब होता है, पल्मोनरी का मतलब होता है फुफ्फुसीय, इसका मतलब है लंग्स, यानी कि जो आपके लंग्स और हृदय के बीच में जो भी सर्कुलेशन हो रहा है, ब्लड का जो संवहन हो रहा है रक्त का, उसको पल्मोनरी सर्कुलेशन बोलते हैं। ठीक है, यानी कि फुफ्फुसीय संवहन बोलते हैं। और ये है सिस्टमिक सर्कुलेशन। इसका मतलब है कि आपके हार्ट और आपके शरीर यानी कि बॉडी के बीच में जो सर्कुलेशन हो रहा है उसको सिस्टमिक सर्कुलेशन बोलते हैं। ओके, अब हम देख लेते हैं इसको किस तरीके से हृदय काम करता है। अब हृदय शरीर के सभी भागों से, सभी भागों का मतलब है कि ऊर्ध्व महाशिरा यानी कि सुपीरियर वेना केवा एवं निम्न महाशिरा यानी कि इंफीरियर वेना केवा के माध्यम से अशुद्ध रक्त को अपने दाएं एट्रियम में संग्रहित करता है यानी कि स्टोर करता है। ठीक है, तो ये जो सुपीरियर वेना केवा ये यहां पर होता है। ठीक है, यहां पर सुपीरियर वेना केवा, यानी कि सुपीरियर वेना केवा से, अब वेना केवा ये हमने बताया हुआ था कि जो सबसे लार्ज वेन्स होता है, सबसे बड़ी जो शिरा होती है उसको वेना केवा कहते हैं। और इसमें भी आपकी एक सुपीरियर वेना केवा होती है और एक जो है आपकी इंफीरियर वेना केवा होती है। दो टाइप्स की होती है, यानी कि ऊर्ध्व महाशिरा होती है और दूसरी आपकी निम्न महाशिरा होती है। तो सुपीरियर वेना केवा से यहाँ पर रक्त आता है, ठीक है, जिससे कि हिंदी में सुपीरियर वेना केवा को बोलते हैं ऊर्ध्व महाशिरा, ओके। और ये जो यहाँ पर वेना केवा है ये आपकी इंफीरियर वेना केवा है, इंफीरियर यानी कि इसको निम्न महाशिरा बोलते हैं, निम्न महाशिरा, ठीक है। यहाँ पर स्पेस नहीं है, अदरवाइज मैं यहाँ पर लिख देती, तो आप जान जाइए यहाँ पर लिख दिया निम्न महाशिरा और ये है आपकी ऊर्ध्व महाशिरा। तो हृदय शरीर के सभी भागों से, यानी कि यहाँ से सुपीरियर वेना केवा से और इंफीरियर वेना केवा दोनों से यहाँ पर क्या होता है, अशुद्ध रक्त दाएं एट्रियम में आता है। अब यहाँ पर देख सकते हो आप, ये जो राइट एट्रियम है, दायां आलिंद है, यहाँ पर अशुद्ध रक्त आ रहा है, ठीक है, सुपीरियर वेना केवा से आता है। और ये निम्न महाशिरा यानी कि यहां से ये आता है, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर जो ये ब्लू एरो लगी हुई है ना, यहाँ पर देखिए ब्लू ब्लू, ये पूरे में इस दाएं साइड में ब्लू लगा हुआ है। इसका मतलब है कि जो दाएं साइड में, ये भी हमने स्टार्टिंग में आपको बताया था जब हृदय पढ़ा रहे थे कि जो हृदय मतलब ये जो पूरा सर्कुलेशन हो रहा है, तो हृदय का जो दायां भाग होता है उसमें अशुद्ध रक्त का लेन देन होता है और जो बायां भाग होता है उसमें शुद्ध रक्त का लेन देन होता है। ऑक्सीजनेटेड रिच का मतलब है, ऑक्सीजन रिच का मतलब है शुद्ध रक्त, ठीक है। तो इस साइड में, बाएं साइड में पूरा शुद्ध रक्त का लेन देन चल रहा है। ये जो रेड एरो लगी हुई है इसका मतलब है शुद्ध रक्त का इधर लेन देन चल रहा है पूरे में, और इधर जो है आपका डीऑक्सीजनेटेड यानी कि अशुद्ध रक्त, दाएं साइड में पूरा अशुद्ध रक्त का लेन देन होता है, ठीक है। तो सुपीरियर वेना केवा से अशुद्ध रक्त राइट एट्रियम में आता है और इंफीरियर वेना केवा से यहां पर आता है। यहां पर देख रहे हो, यहां पर आ रहा है रक्त, ठीक है, और इधर से आता है। अब यहां पर क्या होता है, आपका अशुद्ध रक्त होता है राइट एट्रियम में। अब इसके बाद क्या होता है, अब ये जब दायां एट्रियम, दायां आलिंद पूरी तरीके से भर जाता है तो वह संकुचित होता है। ये भी हमने बताया था कि पहले राइट एट्रियम में संकुचन होता है, ठीक है, फिर उसके बाद में राइट वेंट्रिकल में संकुचन होता है, फिर लेफ्ट एंड ऑरिकल में संकुचन होता है, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल में संकुचन होता है, ठीक है। तो अशुद्ध रक्त जब इसमें भर जाता है राइट एट्रियम में तो इसमें संकुचन होता है यानी कि कॉन्ट्रैक्शन होता है, और रक्त जो है इसके राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में मैंने बताया था कि इसके बीच में वॉल्व लगी होती है, ठीक है, इसके बीच में यहाँ पर वॉल्व लगी होती है जिसे कि ट्राइकस्पिड वॉल्व कहते हैं। इसी को ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं, जो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में लगी होती है। ठीक है, तो ये वॉल्व हो गई, इसको ट्राइकस्पिड वॉल्व बोलते हैं। अब ट्राइकस्पिड वॉल्व की ही सहायता से राइट एट्रियम में जब संकुचन होता है तो रक्त ट्राइकस्पिड वॉल्व से हो करके आपके राइट वेंट्रिकल में आ जाता है, यानी कि दाएं निलय में रक्त आ जाता है। ओके, अब क्या होता है, जब राइट वेंट्रिकल में रक्त आ जाता है, अशुद्ध रक्त इसमें आ जाता है, तो ये जो वॉल्व है ट्राइकस्पिड वॉल्व, ये बंद हो जाता है। ओके, अब इसके बाद में अगले अगले क्षण क्या होता है, जब ये दायां वेंट्रिकल, अब इसमें रक्त आ गया, अब ये ये पूरे तरीके से भर जाता है, तो अब इसमें कॉन्ट्रैक्शन होगा, यानी कि इसमें संकुचन होगा। और जब इसमें संकुचन होगा तो रक्त जो है पल्मोनरी वॉल्व से, पल्मोनरी वॉल्व से, ये हमने बताया था कि राइट वेंट्रिकल और जो पल्मोनरी यानी कि लंग्स के बीच में वॉल्व लगी होती है, यानी कि जो कपाट लगा होता है उसको पल्मोनरी वॉल्व कहते हैं, यानी कि फुफ्फुसीय कपाट कहते हैं। ठीक है, तो उसी की सहायता से, पल्मोनरी वॉल्व की सहायता से राइट वेंट्रिकल में जब संकुचन होता है तो उसी वॉल्व की सहायता से जो अशुद्ध रक्त है वो पल्मोनरी आर्टरी के मुख्य भाग में पहुंच जाता है। ठीक है, ये देख रहे हो आप, पल्मोनरी आर्टरी है। तो राइट वेंट्रिकल से जब इसमें संकुचन होता है तो रक्त जो है यहां से आपके पल्मोनरी आर्टरी में पहुंच जाता है। ठीक है, अब पल्मोनरी आर्टरी में पहुंच गया। अब पल्मोनरी आर्टरी में क्या है, अशुद्ध रक्त है। ठीक है, तो ये चीज हमने कहा था कि सारी धमनियों में वैसे तो शुद्ध रक्त होता है, लेकिन एक जो आपकी पल्मोनरी आर्टरी है इसमें केवल अशुद्ध रक्त होता है। तो इसको जरूर से जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक है, तो यहां पर आप देख सकते हो राइट वेंट्रिकल से अब कहां जा रहा है अशुद्ध रक्त, पल्मोनरी आर्टरी में जा रहा है। ठीक है, अब यहां से जाएगा, अब जो है पल्मोनरी आर्टरी जो है जिसमें जो शुद्ध अशुद्ध रक्त है ये आपकी आगे चलकर दो शाखा में विभाजित हो जाती है, यानी कि दाहिनी राइट पल्मोनरी आर्टरी और लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी। ठीक है, ये भी दो होती है, पल्मोनरी आर्टरी भी दो होती है, एक राइट और एक लेफ्ट, दो में डिवाइड हो जाती है। अब ये धमनियां यानी कि दोनों जो हैं ये आपके लंग्स में इसमें जो है अशुद्ध रक्त को पहुंचाती हैं। ये जो पल्मोनरी आर्टरी है ये अशुद्ध रक्त को लेकर के लंग्स में आती है, यानी कि फेफड़े में आती है।
ठीक है, फेफड़े में अशुद्ध रक्त को लेकर के आती है। अब यहाँ पर रक्त का प्यूरिफिकेशन होता है, यानी कि रक्त अशुद्ध रक्त से उसको शुद्ध में कन्वर्ट किया जाता है। अब लंग्स के द्वारा अशुद्ध रक्त को शुद्ध कर लिया जाता है। अब यहाँ से जो शुद्ध रक्त है, रेड का मतलब है शुद्ध रक्त, अब यहाँ से शुद्ध रक्त यानी कि oxygenated rich blood, oxygen rich blood, वो शुद्ध रक्त होता है। अब यहाँ से शुद्ध रक्त आपका पल्मोनरी वेन में आएगा, यानी कि फुफ्फुसीय शिरा में आएगा। तो ये भी हमने बताया था कि जितनी भी शिराएं होती हैं सब में अशुद्ध रक्त होता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पल्मोनरी वेन में आपका शुद्ध रक्त पाया जाता है। ये एक्सेप्शनल है, ठीक है, पल्मोनरी वेन में इसमें शुद्ध रक्त होता है। तो अब लंग से शुद्ध रक्त पल्मोनरी वेन में आएगा, ठीक है, यानी कि फुफ्फुसीय शिरा में आएगा, ओके। और जो है अब ये जो फुफ्फुसीय जो पल्मोनरी वेन है ये भी फर्दर जो है चार पल्मोनरी वेन में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। उसके बाद में अब पल्मोनरी वेन से होते हुए जो शुद्ध रक्त है वो कहां पर आएगा, आपकी बाएं आलिंद में, यानी कि लेफ्ट ऑरिकल में आएगा, बाएं आलिंद में इसमें शुद्ध रक्त आ जाएगा, ठीक है। अब जो ये आपका लेफ्ट ऑरिकल है, अब इसमें संकुचन होगा, ठीक है। अब जब इसमें संकुचन होगा तो अब यहाँ इस इन दोनों लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में क्या है, यहाँ पर लगा हुआ है बाइकस्पिड वॉल्व, द्विकपर्दी कपाट लगा हुआ है, ठीक है। अब लेफ्ट वेंट्रिकल जब पूरी तरीके से भर जाएगा तब इसमें संकुचन होगा और यहाँ से जो शुद्ध रक्त है वो लेफ्ट वेंट्रिकल में बाइकस्पिड वॉल्व की सहायता से इसमें आ जाएगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में आ जाएगा और जो ये फिर बाइकस्पिड वॉल्व जो है ये बंद हो जाएगा। अब लेफ्ट वेंट्रिकल में शुद्ध रक्त आ गया, ठीक है। अब यहां से जो शुद्ध रक्त है, जो शुद्ध रक्त है वो कहाँ पहुंचेगा, अब आपका लेफ्ट वेंट्रिकल जब पूरी तरीके से भर जाएगा, अब इनमें कॉन्ट्रैक्शन होगा, यानी कि इसमें संकुचन होगा। तो लेफ्ट वेंट्रिकल से जो शुद्ध रक्त है वो आपका पहुंचेगा कहाँ पर, शुद्ध रक्त ये महाधमनी में पहुंचेगा, एओर्टा में पहुंचेगा। ये महाधमनी होती है, यानी कि सबसे बड़ी जो धमनी होती है उसको महाधमनी बोलते हैं, ओके। तो अब महाधमनी में शुद्ध रक्त पहुंचेगा। अब एओर्टा जो है शरीर की सबसे प्रमुख धमनी होती है। अब ये शाखाओं और उपशाखाओं में विभाजित होती है। अब ये शाखाओं में यानी कि आर्टरीज में डिवाइड होगी। अब जो महाधमनी है वो धमनी में, आर्टरीज में जो है विभाजित हो जाएगी और फिर जो आर्टरीज हैं यानी कि जो धमनियां हैं वो उप शाखाओं में विभाजित हो जाएंगी, यानी कि आर्ट्रियोल्स में विभाजित हो जाएंगी। और उसके बाद में जो आर्ट्रियोल्स हैं यानी कि जो धमनिकाएं हैं वो फर्दर जो है आपकी केशिकाओं में विभाजित हो जाएंगी, यानी कि कैपिलरीज में। ये हमने कल आपको बताया था, यानी कि पहले ये एओर्टा महाधमनी में आएगा, फिर महाधमनी से ये धमनी में आएगा, फिर धमनी से धमनिका में आएगा और धमनिका के बाद में केशिकाओं में आएगा। ठीक है, यानी कि आर्टरी, आर्टरियोल्स और कैपिलरीज। महाधमनी फिर धमनी में आएगा, फिर धमनिका में आएगा, फिर केशिका में आएगा। अब जो कैपिलरीज हैं वो हमने बताया था कि आपके पूरे शरीर में ये जाल के जैसी बिछी हुई होती हैं, फैली रहती हैं। अब जो आर्टरी है इसी कैपिलरी के माध्यम से, यानी कि केशिका के माध्यम से जो है शुद्ध रक्त वो आपके शरीर में आ जाएगा, आपके पूरे शरीर में आएगा और ये पूरे शरीर में ये फैल जाता है, इसका वितरण हो जाता है। ठीक है, तो अब ये शुद्ध रक्त आपके शरीर में पहुंच गया, ये प्रोसेस हो गई। फिर इसके बाद में क्या होता है, अब जो अशुद्ध रक्त होता है आपके बॉडी में, ये तो शुद्ध रक्त यहाँ पहुंच गया। अब जो शुद्ध रक्त है, अशुद्ध रक्त है, वो आपकी बॉडी से इंफीरियर वेना केवा यानी कि निम्न महाशिरा और सुपीरियर वेना केवा, दोनों ऊर्ध्व और निम्न महाशिरा के द्वारा जो है फिर से राइट ऑरिकल में जाएगा, फिर राइट वेंट्रिकल, फिर pulmonary artery, lungs, pulmonary vein, left auricle, left ventricle, फिर एओर्टा, धमनी, धमनिका, केशिका और फिर बॉडी। तो इस तरीके से ये पूरी प्रोसेस चलती रहती है। आपके शरीर से जो भी अशुद्ध रक्त होता है वो आप ऊर्ध्व और निम्न महाशिरा यानी कि सुपीरियर और इन्फीरियर वेना केवा के द्वारा राइट ऑरिकल में जाता है, फिर वहां से राइट वेंट्रिकल, फिर पल्मोनरी आर्टरी में, फिर लंग्स में वो शुद्ध होता है, फिर पल्मोनरी वेन्स में जाता है, वहां से लेफ्ट ऑरिकल, फिर लेफ्ट वेंट्रिकल, फिर आपकी धमनियों में जाता है, फिर वहां से शरीर में चला जाता है। तो ये पूरा प्रोसेस इसी तरीके से चलता रहता है। इस तरीके से आपका जो हृदय है वो काम करता है। ठीक है, चलिए, तो ये हो गया आपका कि हृदय किस तरीके से काम करता है। उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। हमने पूरी कोशिश की है आपको समझाने की कि अच्छे से आपको समझ में आ जाए। चलिए अब बात कर लेते हैं Heart Beat की। Heart Beat हिंदी में इसको कहते हैं हृदय स्पंदन या धड़कन। चलिए अब एक स्वस्थ मनुष्य में यानी कि एक हेल्दी पीपल के पीपल में जो हृदय की धड़कन होती है वो एक मिनट में कितनी बार, बहत्तर से पचहत्तर बार धड़कती है।
ठीक है, यानी कि जो एक हेल्दी पीपल हैं, जो स्वस्थ मनुष्य हैं, उनमें एक मिनट में बहत्तर से पचहत्तर बार आपका जो हृदय होता है वो धड़कता है। ठीक है, एक मिनट में बहत्तर से पचहत्तर बार। और विशेष परिस्थिति में दिल की धड़कन कम और ज़्यादा भी हो सकती है, जैसे कि जब आप एक्सरसाइज करते हो तो आपके हृदय की धड़कन और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो अलग-अलग केसेस में कभी कम और कभी ज़्यादा हो सकती है, लेकिन एक नॉर्मली अगर देखा जाए तो जो हृदय की धड़कन होती है वो एक मिनट में बहत्तर से पचहत्तर बार धड़कता है आपका हृदय। और प्रत्येक स्पंदन में, यानी कि हर एक धड़कन में, स्पंदन में, यानी कि एक सिंगल बीट में पहले आपके जो दोनों आलिंद होते हैं, यानी कि जो आपका आर, जो ऑरिकल है पहले उसमें संकुचन होता है, फिर उसके बाद में आपका जो वेंट्रिकल्स है उनमें संकुचन होता है। ये तो हमने बता ही दिया है आपका किस तरीके से संकुचन होता है। तो ये होता है, उसके बाद में पहले संकुचन होता है, उसके बाद में इनमें शिथिलन आ जाता है, यानी कि ये रिलैक्स होते हैं। ठीक है, पहले कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, पहले संकुचन होता है, उसके बाद में वो रिलैक्स होते हैं, यानी कि उनमें शिथिलन होता है। यही क्रम पूरे जीवन भर एक लय के साथ में, रिदम के साथ में चलता रहता है और आपका हृदय धड़कता रहता है। जब रक्त निलयों यानी कि जो वेंट्रिकल के संकुचन के कारण हृदय के शिखाग्र यानी कि उसके शिखर पर पहुंचता है, तो वहां पर वो वक्ष यानी कि जो आपका चेस्ट है उसकी दीवार से टकराता है। जब वेंट्रिकल्स में संकुचन होता है तो उसके संकुचन के कारण जो रक्त है वो हार्ट का जो सबसे ऊपरी वाला भाग है, हार्ट का एपेक्स जिसे बोलते हैं, वो आपके जो है चेस्ट यानी कि वक्ष की दीवार से टकराता है, तब एक ध्वनि निकलती है, यानी कि एक साउंड निकलता है, उसी को हम बीट के रूप में सुनते हैं। जो Heart Beat हमारी सुनाई पड़ती है हमको, हृदय की धड़कन सुनाई पड़ती है, ये तब होता है जब आपका जो वेंट्रिकल होता है वो उसमें संकुचन के कारण जो रक्त है वो हृदय की दीवार से, मतलब हृदय का जो शिखाग्र है, हृदय का सबसे ऊपरी वाला भाग है, वो वक्ष की दीवार से टकराता है, तब ये ध्वनि निकलती है और हमें धड़कन की आवाज सुनाई पड़ती है। ओके, फिर इसके बाद में अब बच्चों में जो धड़कन की गति होती है वो अधिक तेज होती है। ठीक है, जैसे हमारे में बहत्तर से पचहत्तर बार धड़क रहा है, लेकिन बच्चों में जो होता है उसमें जो धड़कन होती है वो और ज्यादा होती है, बहत्तर पचहत्तर से भी अधिक होती है, तेजी से उनमें हृदय धड़कता रहता है। ओके, हृदय स्पंदन की जो गति होती है वो भी अब ये डिपेंड करता है व्यक्ति विशेष की कि आयु क्या है, उसकी शरीर की मुद्रा क्या है, यानी कि किस पोस्चर में वो है, और उसका जो मानसिक और शारीरिक अवस्था है वो कैसी है, इस पर भी आपका जो Heart Beat है यानी कि हृदय की जो धड़कन है वो इस पर निर्भर करती है। किस किस चीज पर निर्भर करती है? ये आयु पर, शारीरिक मुद्रा पर, और मानस, मानसिक और शारीरिक। मानसिक और शारीरिक अवस्था पर। तो इन सब पर जो है आपकी जो Heart Beat है वो निर्भर करती है, इसकी गति। अब जो है हृदय पेशियों की जो संकुचन की प्रक्रिया है, जो क्रम से पहले आलिंद फिर निलय में होती है, तो उसको systole कहते हैं। तो जब भी हमने आपको हाइपरटेंशन पढ़ाया था तो उसमें मैंने ये चीज बताई थी आपको, सिस्टोलिक प्रेशर और डायस्टोलिक प्रेशर, ये दोनों ही बताया था, ठीक है। तो जब हृदय पेशियों में संकुचन होता है, यानी कि आलिंद में और फिर निलय में जो संकुचन होता है, कॉन्ट्रैक्शन होता है, उसी को systole बोलते हैं। संकुचन की अवस्था को, जो हृदय में संकुचन हो रहा है आलिंद और निलय में, उसको बोलते हैं systole. ओके, और ये जो क्रिया होती है systole की, ये कितनी देर की होती है? यह क्रिया 0.4 सेकेंड की होती है, ठीक है। ये जो प्रोसेस है सिस्टोलिक, systole की जो प्रोसेस है, संकुचन की अवस्था है, ये 0.4 सेकेंड की होती है, इतना समय लेती है। इसके बाद में हृदय विश्राम करता है, यानी कि रिलैक्स होता है, और इस समय किसी भी प्रकार का संकुचन नहीं होता है। इस समय किसी भी प्रकार का संकुचन नहीं होता, यानी कि जो आपका वेंट्रिकल और ऑरिकल है वो एकदम रिलैक्स रहता है, शिथिल अवस्था में रहता है। तो जो विश्राम की अवस्था है, विश्राम की अवस्था है, यानी कि जब आपका आलिंद और निलय दोनों ही रिलैक्स कर रहा है, आराम कर रहा है, तो उसको डायस्टोल कहते हैं, डायस्टोल कहते हैं उसको, ठीक है। यानी कि systole जो है ये कॉन्ट्रैक्शन पीरियड होता है और जो डायस्टोल होता है ये आपका रिलैक्सेशन पीरियड होता है। और ये कितना होता है, ये भी आपका 0.4 सेकेंड का होता है। ओके, तो इस तरीके से आपका जो systole है वो भी 0.4 सेकेंड ले रहा है और जो डायस्टोल है ये भी 0.4 सेकेंड ले रहा है। अब इन दोनों से मिल करके हृदय का एक चक्र पूरा होता है, ठीक है। यानी कि हृदय का पूरा एक जो चक्र पूरा हो रहा है इन systole और डायस्टोल को लेकर के पूरा होता है। तो टोटल जो है आपका, आप कह सकते हो कि एक हृदय चक्र में 0.8 सेकेंड का समय लगता है, यानी कि एक हृदय चक्र पूरा होने में, हृदय चक्र पूरा होने में 0.8 सेकंड का समय लगता है। ठीक है, ये चीज आपको समझ में आ गया। औसतन जो वयस्क व्यक्ति है यानी कि जो एडल्ट मैन है, उसका जो हृदय है वो प्रतिदिन संपूर्ण शरीर में लगभग 7500 लीटर यानी कि 7.5 लीटर रक्त को पंप करता है। हर दिन, प्रत्येक दिन जो हमारा हृदय है वो प्रतिदिन एक वयस्क व्यक्ति में प्रतिदिन पूरे शरीर में लगभग कितना, 7500 लीटर रक्त को पंप करता है। ठीक है, एक दिन में 7500 लीटर रक्त को पंप करता है। अब चलिए बात कर लेते हैं Heart Sound की, हृदय ध्वनियां। Heart Sound, चलिए इसको फटाफट देख लेते हैं। हृदय के कार्य करने पर जब जो, जब ये हृदय काम करता है अपना, तो जब ये काम करता है तो इसमें कुछ ध्वनि निकलती है, लब और डब की, यानी कि लब डब शब्दों के उच्चारण के समान ध्वनियाँ उत्पन्न होती हैं। लब और डब, ये जो है ध्वनि उत्पन्न होती है जब हमारा हृदय कार्य कर रहा होता है। ठीक है, इन शब्दों के उच्चारण के साथ में ऐसा हमको जब आप जब हृदय की धड़कन अपनी सुनोगे तो उसमें लब डब लब डब ऐसी ध्वनि आपको सुनाई पड़ेगी। ठीक है, इन्हें हृदय के समीप अब सीधे सीधे अपने वक्ष पर कान लगाकर या फिर स्टेथोस्कोप के द्वारा आप सुन सकते हो, आराम से सुन सकते हो, ये आपको सुनाई पड़ेगी। जो पहली ध्वनि है वो ट्राइकस्पिड वॉल्व और बाइकस्पिड वॉल्व के बंद होने के कारण उत्पन्न होती है, और दूसरी ध्वनि जो है वो जो एओर्टिक वॉल्व और पल्मोनरी वॉल्व है उसके बंद होने के से उत्पन्न होती है। ठीक है, तो पहली ध्वनि की जो उत्पत्ति होती है वो जब निलय में यानी कि वेंट्रिकल है जब उनमें संकुचन होता है तब ये ध्वनि होती है, जिसे कि सिस्टोलिक साउंड कहा जाता है। अब ये जो ध्वनि है ये कुछ लंबी, धीमी और अधिक अवधि यानी कि 0.12 सेकेंड तक रहती है। ये इसको लब ध्वनि कहते हैं।
जब निलयों में, यानी कि जब आपका ट्राइकस्पिड वॉल्व और जो बाइकस्पिड वॉल्व है, ये दोनों जब बंद होते हैं, दोनों जब बंद होते हैं तो उसके कारण से उत्पन्न होती है, ठीक है। और जो पहली ध्वनि है यानी कि लब, ये जो लब है ये पहली ध्वनि होती है, ये पहली ध्वनि जब निलयों में संकुचन होता है, निलयों में संकुचन होता है तो जो है सिस्टोलिक साउंड, तो मतलब जब पहली ध्वनि की जो उत्पत्ति होती है, जब निलयों में संकुचन होता है तो पहली ध्वनि की उत्पत्ति होती है, यानी कि ये पहली ध्वनि सुनाई पड़ती है, तो इसको सिस्टोलिक साउंड कहा जाता है, या फिर हिंदी में इसको बोलते हैं प्रकुंचनी ध्वनि, ठीक है। अब ये जो ध्वनि है, जो सिस्टोलिक ये साउंड है, ये कुछ लंबा, धीमा और अधिक अवधि का, यानी कि 0.12 सेकंड का होता है, और इसी को बोलते हैं पहली ध्वनि को लब कहते हैं, इसको लब बोला जाता है, ठीक है। ये आपकी पहली ध्वनि होती है, फर्स्ट साउंड, सॉरी ये पहला साउंड होता है लब। उसके बाद में अब जो दूसरी ध्वनि है, जब वेंट्रिकल्स में शिथिलन होता है, यानी कि जब वो रिलैक्स होता है। अब दूसरी ध्वनि आ गई, जब निलयों में शिथिलन होता है, यानी कि जब वो रिलैक्स करता है, जब डायस्टोल वाला फेज आता है, तो जो है उसको अनुशिथिलनीय ध्वनि यानी कि डायस्टोलिक साउंड कहते हैं। डायस्टोलिक साउंड हिंदी में इसको बोलते हैं अनुशिथिलनीय ध्वनि, ठीक है, डायस्टोलिक साउंड उसको बोलते हैं। और इस पे जो आवाज निकलती है उसको बोलते हैं डब।
ओके, और ये जो ध्वनि होती है ये छोटी और कम अवधि वाली होती है, यानी कि ये होती है zero point zero one second की होती है। जो आपकी इससे पहले थी वो zero point one two second की थी, थोड़ी लंबी होती है, लेकिन जो आपकी ये दूसरी वाली ध्वनि है ये आपकी zero point zero one second की होती है, यानी कि बहुत ही छोटी होती है, तीव्र छोटी होती है और कम अवधि की होती है, और इसको बोलते हैं दूसरी ध्वनि। ठीक है, ये सेकंड साउंड कहलाता है, दूसरी ध्वनि कहलाती है। ओके, तो ये हो गया हार्ट बीट के, सॉरी Heart Sound के बारे में भी हो गया, हार्ट बीट के बारे में हमने बता दिया, हृदय के कार्य के बारे में बता दिया है। तो अब I think आपका जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी आपके हार्ट में वो हमने सारी चीज़ें डिस्कस कर ली हैं। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें यही था कि आप जितने भी वेसल्स थी उनके बारे में आप जानो, जो हमने बताया आपको कि जैसे पल्मोनरी आर्टरी के बारे में स्पेसिफिक चीज़ बताई, पल्मोनरी वेन के बारे में स्पेसिफिक चीज़ बताई, ये आपको पता होना चाहिए। और कौन सा, कौन सी वेसल्स यानी कौन सी जो वाहिनी है वो हृदय की ओर लेकर के जाती है रक्त को और कौन सी हृदय से दूर लेकर के जाती है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो ये भी हमने बता दिया है कि जो वाहिनियां ब्लड को हृदय से दूर लेकर के जाती हैं, यानी कि हृदय से लेकर के जा रही हैं, दूर लेकर के जा रही हैं, उनको धमनियां बोलते हैं। और जो ब्लड वेसल्स यानी कि जो रक्त वाहिनियां हृदय की ओर रक्त लेकर के जाती हैं उनको शिरा बोलते हैं। ठीक है, तो इसको आप नोट डाउन कर लो क्योंकि ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो ये मैं यहाँ पर लिख भी देती हूँ जिससे कि आप लोग ये भूलो नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हृदय की ओर रक्त ले जाने वाली वाहिनियां यानी कि ब्लड वेसल्स की जो हम बात कर रहे हैं, इनको कहते हैं, जो हृदय की ओर रक्त लेकर के जा रही हैं उनको कहते हैं शिरा, मीन्स वेन्स। और इसमें क्या होता है, अशुद्ध रक्त होता है। ये पिक्चर देखोगे तो आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। ठीक है, और हृदय से दूर दूर रक्त ले जाने वाली जो वाहिनियां हैं उनको बोलते हैं धमनी, यानी कि आर्टरी। और इनमें होता है शुद्ध रक्त।
और ये तो हमने बताया था पल्मोनरी आर्टरी जो होती है, जो कि एक्सेप्शनल होती है, उसमें अशुद्ध रक्त होता है, और पल्मोनरी वेन जो एक्सेप्शनल होता है उसमें शुद्ध रक्त होता है। तो इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। ओके, तो चलिए फिर यहाँ पर आई थिंक हमने सारा कुछ डिस्कस कर लिया है। चलिए फिर अब यहाँ पर इसे यहीं पर हम वीडियो को एंड करते हैं। फिर नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं जो भी आपका नेक्स्ट सिस्टम होगा वो हम लेकर के आएंगे। तो इसको बहुत ही अच्छे से आप लोग आप देख लीजिए। अगर एक बार में नहीं समझ में आ रहा है तो आप दो तीन बार इसको देख लो, आपको बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा। मैंने बहुत कोशिश की है बहुत ही ईजी लैंग्वेज में और बहुत ही आसानी से आपको समझाने की। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। ओके, चलते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and take care, bye bye.